बच्चों, अभी तक आपने जो है बीमा के बारे में जाना, उसमें के अंतर्गत जीवन बीमा देखा, अग्नि बीमा देखा। आइए अब हम देखते हैं सामुद्रिक बीमा यह क्या होता है। शुरू करते हैं सामुद्रिक बीमा कहाँ से इसका उद्गम हुआ। सामुद्रिक बीमा से क्या समझते हैं? मतलब सिंपल सी चीज़ है, यहाँ पे क्या होगा कि जल के अंदर जब जहाज़ों की हानियाँ होंगी तब वहाँ पर सामुद्रिक बीमा होगा। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, आपने टाइटैनिक मूवी देखी होगी, जैसे कि आप इस सीन में देख रहे हैं, इसमें आपको दिख रहा है कि जल में एक जहाज़ डूब गया है। अब उस जहाज़ में कितनी सारे चीज़ें थीं, बहुत बहुत सारा माल भी हो सकता है। टाइटैनिक की ही बात करें तो वह जैसे कि आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि वो बहुत महँगा जहाज़ था, ठीक है। दूसरी चीज़, वहाँ उसमें कितने सारे लोग थे, साथ ही साथ उसमें कितनी कीमती वस्तुएँ लगी हुई थी, है ना। और वो जहाज़ खुद में बहुत एक्सपेंसिव था। तो ये सारा जो कॉस्ट है, अगर उसका लॉस हो जाए तो इससे पूरी तरीके से तो बचा नहीं जा सकता, लेकिन कुछ प्रतिशत तक उसकी क्षतिपूर्ति उसके इंश्योरेंस के द्वारा प्राप्त की जा सकती है। सामुद्रिक बीमा यही है। तो इसका जो प्रारंभ हुआ था तेरहवीं शताब्दी में हुआ था इटली में, ठीक है बच्चों। और यहाँ क्या किया जाता था, इसको व्यापक रूप से अगर हम देखें तो 1774 में इसकी शुरुआत लंदन में हुई थी, जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आयात निर्यात प्रारंभ हुआ, जो कि समुद्र के द्वारा होने लगा। तो जैसे कि मैंने आपको समझाया कि समुद्र में जब जहाज़ उतरता है तो उसके में रखे हुए माल की और साथ ही साथ मनुष्यों की इस प्रकार से होने वाली हानियों से बचने के लिए, उसकी क्षतिपूर्ति के लिए क्या किया जाता है, ये सामुद्रिक बीमा कराया जाता है। अब अगर हम इसके अर्थ को स्पष्ट रूप से समझने की कोशिश करें तो यह ऐसा भी हो सकता है या कहा भी जा सकता है कि यह एक क्षतिपूरक अनुबंध होता है। सबसे पहली बात, ये क्षतिपूरक कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिसमें क्या होता है कि जो बीमाधारी है, यानी मतलब जहाज़ का बीमा कराया जा रहा है इन सिंपल, तो जब जिस व्यक्ति का जहाज़ है वो क्या करेगा, बीमा कराते समय जब बीमा कराता है तो अनुबंध में यह लिखा रहता है कि वह कितना प्रीमियम पे करेगा और कब कब पे करेगा। तो वो बीमा कंपनी को क्या करता है, उतना प्रीमियम पे करता है, ठीक है। और जब वो प्रीमियम पे करता है तो बीमा कंपनी क्या करती है, उसकी होने वाली हानि को अपने सर पर ले लेती है। तो जैसे ही यदि सामुद्रिक हानि होती है उस जहाज को या उस बीमाधारी को या उस बीमाधारी को, तो उस स्थिति में क्या होगी, जो इंश्योरेंस कंपनी है वो अनुबंध के अनुसार बीमित रकम उस बीमाधारी को दे देगी सामुद्रिक बीमा में। लेकिन यदि उस जहाज़ को या बीमाधारी को सामुद्रिक हानि नहीं होती है तो उस सीन में क्या होगा, बीमा की कोई भी रकम उस बीमाधारी को वापस नहीं होगी। तो कुल मिलाकर हम यह कह सकते हैं जो सामुद्रिक बीमा है वह उसमें कौन सा तत्व पाया जाता है, सुरक्षा का तत्व पाया जाता है, और कौन सा तत्व नहीं पाया जाता, विनियोग का तत्व नहीं पाया जाता। आइए अब हम इसे दो परिभाषाओं के माध्यम से और अच्छी तरह जानने के प्रयास करते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहली परिभाषा है सर हसबे के अनुसार। उसके अनुसार यह ऐसा अनुबंध है जिसके द्वारा बीमाकर्ता बीमाधारी को सामुद्रिक हानियों के विरुद्ध पूर्व निश्चित विधि तक सीमा तक क्षतिपूर्ति करने का दायित्व लेता है। एक और परिभाषा देखते हैं, सामुद्रिक बीमा अधिनियम की धारा थ्री आई ए के अनुसार किसी भी प्रकार के जहाज़ों जिनमें माल, किराया व अन्य हित सन्निहित होते हैं और जिनका वैधानिक रूप से बीमा किया जा सकता है, के बीमा अनुबंध करने के व्यवसाय को सामुद्रिक बीमा कहते हैं। और इसे अगर हम निष्कर्ष इसका निकालें तो सिंपल सी चीज़ है, यह एक क्षतिपूर्ति का सिद्धांत होता है। इसमें इसमें क्या होता है कि सुरक्षा का तत्व पाया जाता है, विनियोग का तत्व नहीं पाया जाता है। और सिंपल सी चीज़, सामुद्रिक बीमा एक प्रकार का अनुबंध है या यह एक प्रकार का क्षतिपूरक अनुबंध है जिसमें क्या करता है, बीमाकर्ता जो है एक प्रीमियम की एवज में उस बीमाधारी का बीमा करता है और साथ ही साथ उस, उसको होने वाली हानियों को अपने ऊपर ले लेता है। तो इस सिचुएशन में क्या होता है कि इन केस सामुद्रिक हानि होती है तो बीमा की रकम किसको दे दी जाएगी, बीमाधारी को। और इन केस अगर किसी भी प्रकार की हानि नहीं होती है तो बीमा की कोई भी रकम बीमाधारी को नहीं सौंपी जाएगी। इसमें सुरक्षा का तत्व पाया जाता है और इसमें विनियोग का तत्व नहीं पाया जाता। तो बच्चों इस तरीके से आपने सामुद्रिक बीमा के कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया है। आइए अब हम देखते हैं कि सामुद्रिक जो बीमा है उसकी विषय वस्तु क्या है। इसे अगर हम देखें तो इसे चार भाग में विभाजित किया गया है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। पहला भाग कहता है माल अथवा कार्गो का बीमा, इसे कार्गो इंश्योरेंस कहते हैं। दूसरा कहता है जहाज़ का बीमा, जिसे हम हल इंश्योरेंस कहते हैं। फिर कहता है भाड़े का बीमा, जिसे हम फ्राइट इंश्योरेंस कहते हैं। और अंतिम कहता है दायित्व का बीमा, जिसे हम लायबिलिटी इंश्योरेंस कहते हैं। तो ये जो मरीन इंश्योरेंस के सब्जेक्ट मैटर हैं जिन पे बीमा कराया जाता है, इन्हें हम एक एक करके डिटेल में समझते हैं कि ये क्या कहना चाहते हैं। जैसे कि पहला आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहला कह रहा है माल अथवा कार्गो का बीमा यानी कार्गो इंश्योरेंस। अब जो जहाज़ों पर माल लोड होता है उसे क्या कहते हैं, कार्गो कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि जो वस्तु या जो जितना भी माल उस जहाज़ पर लोड किया गया है वह सुरक्षित जब तक जहाँ पर उसको पहुँचना है वहाँ तक नहीं पहुँचा तब तक उसका बीमा कराया जाएगा। अब इसमें विभिन्न प्रकार के बीमों को सम्मिलित किया जाता है कि यदि उस वस्तु में आग लग गई तो भी बीमा कंपनी को पैसे देने पड़ेंगे या बीमा की रकम देनी पड़ेगी, या अगर उस माल की चोरी हो गई या दुश्मन लोगों ने क्या किया, दुश्मन ने हमला कर दिया और उस माल को लूट लिया, तो इस सारी स्थितियों में क्या होगा, जो बीमा कंपनी है वो बीमाधारी को बीमा की रकम देती है अगर इस प्रकार की हानि होती है तो। जो दूसरा हम सब्जेक्ट मैटर देख रहे हैं या विषय वस्तु देख रहे हैं वो कहता है कि जहाज़ का बीमा, हल इंश्योरेंस। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि जहाज़ में रखे जाने वाले माल को अगर हम देखें तो वो तो कीमती है ही अपने आप में, लेकिन जहाज़ भी अपने आप में बहुत कीमती, क्योंकि जहाज़ की वैल्यू भी कोई कम नहीं होती, वो भी बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है, बहुत ही कॉस्टली चीज़ है। तो जब जहाज़ समुद्र में उतरता है तो वो स्वयं भी कई सामुद्रिक संकटों से होकर गुजरता है। तो इन सामुद्रिक संकटों से होने वाली हानियों से बचने के लिए जब बीमा कंपनी जो है बीमा करती है और बीमाधारी को उसकी हानि पर उसकी क्षतिपूर्ति को वापस करने का वचन करती है, तो यहाँ पर जहाज के जो बीमा की बात है वो सामने आती है। फिर बात आती है भाड़े का बीमा यानी फ्राइट इंश्योरेंस। अब इसमें क्या होता है, जब जहाज जो है किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से माल लेकर निकला, ठीक है, अब वो आश्वासन क्या देता है या उनके अंदर जो अंडरस्टैंडिंग रहती है, जो कॉन्ट्रैक्ट बनता है उसके अंदर क्या होता है कि भाड़ा उस जहाज़ को तभी मिलेगा जब वो जो माल उस जहाज़ पर लदा हुआ है वह माल सुरक्षित अपने स्थल पर पहुंच जाएगा। इन केस जब मार्ग में अगर उस माल को किसी भी प्रकार की हानि हो जाती है, चाहे वो आग लग जाता है, चाहे उसकी चोरी हो जाती है, दुश्मनों द्वारा लूट लिया जाता है, किसी भी स्थिति में, तो उस स्थिति में जिसका वह माल है, ठीक है, वह कंपनी क्या करेगी, उस जहाज़ के ओनर को उसका जो पैसा है, भाड़ा हम कह रहे हैं, भाड़ा, भाड़े की रकम नहीं देगी। तो इस प्रकार की हानि से बचने के लिए जो जहाज़ का मालिक क्या कराएगा, भाड़े का बीमा कराएगा। मतलब इन केस अगर जहाज़ में रखे माल को किसी भी प्रकार की हानि होती है तो उसके भाड़े की हानि से बचने के लिए वह भाड़े का बीमा कराएगा।
जो चौथा जो विषय वस्तु है वो कहता है दायित्व का बीमा यानी लायबिलिटी इंश्योरेंस। अब इसमें क्या होता है कि इस बीमा के अंतर्गत जो है एक पक्षकार दूसरे पक्षकार के प्रति उत्पन्न दायित्वों से सुरक्षा प्राप्त करने के लिए इस प्रकार का बीमा कराता है। एक सिंपल से उदाहरण से अगर हम समझें, अगर इतने टिपिकल स्टेटमेंट को न देखें तो सिंपल सा उदाहरण अगर हम देखें, दो जहाज़ टकराते हैं तो जिस जहाज़ की वजह से दूसरे जहाज़ को नुकसान होता है तो उत्तरदायी कौन हुआ? जिसकी वजह से दूसरे जहाज़ को नुकसान हुआ। तो क्या करना पड़ेगा, जो जिसकी उत्तरदायिता बनती है उस जहाज़ को दूसरे जहाज़ को रकम देनी पड़ेगी क्योंकि नुकसान हो गया है। तो इस स्थिति में बचने के लिए, इस प्रकार की हानि से बचने के लिए इस प्रकार के इंश्योरेंस को कराया जाता है, जिसे हम हिंदी में दायित्व बीमा कहते हैं और इंग्लिश में क्या कहते हैं, लायबिलिटी इंश्योरेंस कहते हैं। तो बच्चों ये जो हैं चार प्रकार की सामुद्रिक बीमा की विषय वस्तु आपने जानी। अब हम देखते हैं कि सामुद्रिक बीमा के सिद्धांत क्या हैं। What are the principles of marine insurance. इसमें फिर से वही एक सिद्धांत आता है, बीमा योग्य हित का सिद्धांत, जो कि मैंने आपको पहले भी कई बार बताया है कि जब तक किसी बीमाधारी का बीमित वस्तु में अगर उसके हित से वह जुड़ा नहीं रहेगा तो वहाँ पर बीमा योग्य हित का सिद्धांत लागू नहीं होगा। अगर हम इसे सामुद्रिक इंश्योरेंस से कनेक्ट करके देखें, ऐसे तो हमने इसे डिफरेंट एग्जाम्पल से पहले ही जोड़कर समझ लिया है, लेकिन अगर हम मरीन इंश्योरेंस की बात कर रहे हैं तो मरीन इंश्योरेंस के एक प्रिंसिपल से समझते हैं कि किसी जहाज़ पर माल लोड है, ठीक है। अब मार्ग में ही क्या होता है, मार मार्ग में ही उस जहाज़ का की दुर्घटना हो जाती है या उस पर रखा हुआ माल नष्ट हो जाता है। तो इस स्थिति में क्या हो जाएगा, वो जो जहाज़ का मालिक है उसका नुकसान हो जाएगा या जिसका माल है वह उसका नुकसान है। दोनों स्थिति में क्या होगा, जहाज़ के मालिक को भी नुकसान होगा और माल के मालिक को भी नुकसान होगा। मतलब यहाँ पे क्या दिख रहा है कि जो है बीमा योग्य हित का सिद्धांत स्पष्ट हो रहा है। अगर और हम इसे कुछ उदाहरणों से समझें तो सिंपल सी चीज़ है कि जहाज़ के मालिक का जहाज़ में हित है, वो भी इसका एग्जाम्पल हो सकता है। जो यात्री यात्रा कर रहे हैं उनका अपनी वस्तुओं में हित है, ठीक है। साथ ही साथ जहाज़ के कर्मचारियों का तथा कप्तान का उनको प्राप्त होने वाले वेतन में हित है। और अगर हम देखें तो माल के स्वामी का माल में हित है और भाड़ा लेने वाले का भाड़े में हित है। तो ये अलग-अलग प्रकार से जो हित सामने आए हैं या हितों के उदाहरण स्पष्ट हुए हैं, वह बीमा योग्य हित के सिद्धांत के लिए उपयुक्त है। तो पहला सिद्धांत हमने समझा। दूसरा सिद्धांत कहता है कि गर्भित आश्वासन का सिद्धांत।
अब जैसे कि आपको पहले ही मैंने बता दिया है कि गर्भित आश्वासन क्या होता है, तो उसके अंतर्गत जैसे जो कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो कि जिनका उल्लेख होता नहीं है, लेकिन वह अपने समझ के तौर पर वह होना आवश्यक होता है। जैसे कि अगर हम समझे, अगर इसमें जहाज़ की योग्यता, पहला बिंदु अगर इसको लेके चलें तो जहाज़ जो है वो समुद्र में उतरने लायक है कि नहीं, वह इस कंडीशन में है कि नहीं, वह पूरी तरीके से सही से काम कर रहा है कि नहीं, वह जो माल अपने ऊपर लोड करके ले जा रहा है क्या वो उस कैपेसिटी का है। तो इसमें पूरी जहाज़ से रिलेटेड, उसकी योग्यता से रिलेटेड चीज़ें स्पष्ट होनी चाहिए, तभी ये गर्भित आश्वासन के सिद्धांत में इसका उल्लेख नहीं होगा, लेकिन ये चीज़ें स्पष्ट रूप से उस जहाज़ के मालिक को ध्यान में रखनी पड़ेगी जब भी वह इस प्रकार का बीमा लेता है और इस सिद्धांत के अंतर्गत वह बीमा आता है। तो फिर उसमें दूसरा बिंदु अगर हम देखें तो दूसरा बिंदु कहता है जहाज़ का मार्ग विचलित होना। देखिए ये भी स्पष्ट है कि जो जहाज़ का मार्ग तय किया गया है वह उसी मार्ग से जाएगा, लेकिन इसमें जो डेविएशन है कुछ कारणों से हो सकती है, विचलन हम कुछ कारणों से एक बीमा कंपनी समझ सकती है। यदि क्या हो कि वस्तु की सुरक्षा की बात आए, अगर मान लो जो पहले से डिसाइडेड पाथ था या मार्ग था, अब वहाँ पे समस्याएँ आ रही हैं, तो थोड़ा सा क्या कर दिया, मार्ग का विचलन कर दिया, क्योंकि वस्तु की सुरक्षा साथ ही साथ उस जहाज़ पर बैठे यात्रियों एवं उस जहाज़ को चलाने वाले कर्मचारियों एवं कप्तान की सुरक्षा के मुद्दों की बात आ रही है, तो जहाज़ का मार्ग विचलित हो गया। यदि हम देखें कि अब ज-, अब कोई कप्तान जब जहाज़ को चला रहा है लेकिन वह उस पर नियंत्रण नहीं रख पा रहा है, क्योंकि कौन से कॉजेस हो सकते हैं इसमें, जहाज़ में, में अगर हम देखें जहाज़ कहाँ पाया जाता है, समुद्र में, समुद्र में भारी बड़ी मात्रा में तूफान आ गया, इस स्थिति में कप्तान उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, तो इस स्थिति में क्या होगा कि अपने आप उसका मार्ग विचलित हो जाएगा। तो यहाँ पर भी वह एक प्रकार का विशेष परिस्थिति उत्पन्न हो जाएगी, हम ये मान सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम ये देखें कि अगर किसी यात्री को डॉक्टरी मदद की आवश्यकता होती, अब वो जिस रूट से जा रहा है, मान लीजिए वो जहाज़ वहाँ पे डॉक्टरी मदद बहुत दूरी पर स्थित है और वहाँ पे जो सिचुएशन ऐसी बनी है जहाज़ में कि व्यक्ति को डॉक्टरी मदद की तुरंत आवश्यकता है, तो जो निकटतम बंदरगाह होगा वहाँ पर अगर जहाज़ को नहीं भी रुकना होगा तो वो वहाँ पर रुकेगा और अपने यात्री को उस प्रकार की सेवा प्रदान करेगा। तो इन कुछ विशेष परिस्थितियों में जहाज़ का मार्ग विचलित हो सकता है, नहीं तो जहाज़ का मार्ग विचलित नहीं होगा। अगले बात करते हैं उपक्रम की वैधता।
अब बच्चों ये जो यात्रा का उद्देश्य जो है हमेशा वैधानिक होनी चाहिए। एक उदाहरण ले सकते हैं कि जो माल जा रहा है, अगर उस माल पर चुंगी के कर की चोरी की गई है और रास्ते में उस माल की हानि हो जाती है या वह माल नष्ट हो जाता है, तो बीमा कंपनी क्या किसी भी तरीके से उस उपक्रम को या उस व्यक्ति को वो बीमा की रकम नहीं देगी। तो बच्चों इस तरीके से आपने देखा कि सामुद्रिक बीमा के सिद्धांत क्या हैं। ये तीन सिद्धांत आपने देखे। आइए अब हम देखते हैं कि सामुद्रिक बीमा अनुबंध के आवश्यक तत्व क्या है, यानी essential elements of marine insurance क्या है। इसमें पहला बात आती है बीमा योग्य हित यानी इंश्योरेबल इंटरेस्ट की बात। जैसे कि मैंने पहले ही आपको इसके सिद्धांत में समझाया कि बीमा योग्य हित क्या है, उसमें कौन-कौन से हित आ सकते हैं या किनके किनके हित आ सकते हैं, सम्मिलित किए जा सकते हैं। जैसे कि पहले ही मैंने बताया जहाज का के मालिक का जहाज में हित, इवन मैंने ये भी बताया कि यात्रियों का अपने माल में हित और माल के स्वामी का माल में हित, साथ ही साथ भाड़ा लेने वाले का भाड़े में हित और जहाज़ के कर्मचारियों तथा कप्तान का अपने वेतन में हित। तो ये सारे उदाहरण बीमा योग्य हित में, ये इसका पहला तत्व। दूसरा सद्विश्वास का सिद्धांत यानी गुड फेथ। अब गुड फेथ की बात करें तो यहाँ पर जो है सामुद्रिक बीमा कंपनी तथा जो बीमाधारी है उन दोनों के बीच सारी चीज़ें एकदम स्पष्ट होनी चाहिए, सद्विश्वास के अंतर्गत होनी चाहिए। जो जहाज़ पानी में उतारा जा रहा है उसके अंतर्गत वह कितना कैपेबल है, कितना योग्य है, उन वस्तुओं को या उस विषय वस्तु को ध्यान में रखते हुए सारी बातें स्पष्ट करनी चाहिए। और साथ ही साथ बीमा कंपनी को भी अनुबंध तैयार करते समय अपनी बातों को स्पष्ट रूप से सम्मिलित कर देना चाहिए या बीमाधारी को समझा देना चाहिए। मतलब सद्विश्वास के सिद्धांत के अनुसार जो दोनों पक्षकार हैं उन्हें अपने मतों को स्पष्ट रूप से एक दूसरे से बता देना चाहिए, कोई भी चीज़ों को छुपाना नहीं चाहिए। तीसरा जो है गर्भित आश्वासन, जैसे कि पहले आपको मैंने बता दिया है कि गर्भित आश्वासन का सिद्धांत क्या है कि उसमें तीन चीज़ों को देखा जाता है कि जहाज़ की योग्यता क्या है, साथ ही जहाज़ का मार्ग विचलित नहीं होना चाहिए और होगा तो किन किन सिचुएशन में या किन किन विशेष परिस्थितियों में होगा, साथ ही साथ उपक्रम की वैधता की बात मैंने की थी। तो ये तीनों चीज़ें भी गर्भित आश्वासन के अंतर्गत आती हैं। तो बच्चों इस तरीके से हमने समुद्रिक बीमा अनुबंध के आवश्यक तत्वों को भी देख लिया। आइए अब हम देखते हैं सामुद्रिक बीमा पत्र के प्रकार यानी टाइप्स ऑफ मरीन इंश्योरेंस। देखिए बच्चों, अब जैसे ही व्यवसाय और व्यापार आगे बढ़ते चले जा रहा है तो परिस्थितियां ऐसी निर्मित हो रही हैं कि कई प्रकार के समस्याएं और उनसे होने वाली हानियां सामने आ रही हैं। ये स्थिति जो है सामुद्रिक आयात निर्यात में भी होती है, जिससे कि इन स्थितियों को क्या करना पड़ता है, सामुद्रिक बीमा के अंतर्गत भी लाना पड़ता है। तो इन सभी स्थितियों से सामना करने के लिए हम कह सकते हैं ये जो है विभिन्न प्रकार के सामुद्रिक बीमा पत्र तैयार किए गए हैं, जिन्हें हम एक एक करके स्पष्ट रूप से समझने की कोशिश करते हैं। जो पहला आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है यात्रा बीमा पत्र। अब ये जो बीमा पत्र है, इस बीमा पत्र के अनुसार जो होता है, जो आयात निर्यात तय किया जाएगा उसके लिए मार्ग जो है वो निश्चित कर दिए जाएंगे और ये किन बंदरगाहों के बीच होगा या कौन-कौन से बंदरगाह इस तक ये आयात निर्यात का कार्य किया जाएगा या वो जहाज़ यात्रा करेगा, ये इस बीमा पत्र के अंतर्गत निश्चित कर दिया जाता है। तो ये हुआ आपका पहला सामुद्रिक बीमा पत्र जिसे हम कह रहे हैं यात्रा बीमा पत्र। अगला बीमा पत्र कहता है अवधि बीमा पत्र, टाइम पॉलिसी। अब जैसे कि इससे नाम से ही स्पष्ट है कि इसमें एक विशेष ड्यूरेशन यानी अवधि को विशेष महत्व दी गई है। ठीक है, अब वो अवधि क्या है? जो ये बीमा पत्र तैयार किया जाता है स्पेशली ट्वेल्व मंथ्स के लिए या बारह महीनों के लिए तैयार किया जाता है बच्चों, और यदि इस टाइम को बढ़ा दिया जाए तो वहाँ पर वो बीमा जो होता है रद्द हो जाता है। यानी बारह महीने से अगर उसके समय को बढ़ा दिया जाए, अधिक हो जाए वो समय, तो यहाँ पर वो बीमा समाप्त हो जाता है। अगला जो बीमा पत्र है वो कहता है मिश्रित बीमा पत्र, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं मिक्स्ड पॉलिसी। मिक्स्ड पॉलिसी क्या है? ऊपर हमने जो दोनों बीमा पत्र देखे, कौन-कौन से देखे? यात्रा बीमा पत्र देखा और अवधि बीमा पत्र देखा। उन दोनों बीमा पत्र को जो सम्मिलित कर दिया जाता है तो वहाँ पे आता है मिश्रित बीमा पत्र। इसमें क्या किया जाता है? निश्चित बंदरगाहों से आने जाने वाले जहाज़ों के बीच ये बीमा पत्र तैयार किया जाता है। चौथा जो बीमा पत्र है वो कहता है निश्चित मूल्य वाला बीमा पत्र, वैल्यूड पॉलिसी। अब बच्चों अगर हम इसमें देखें तो जो बीमित वस्तु है उसका रूप स्पष्ट है। अब अगर हम इसको समझें तो इस निश्चित मूल्य वाले बीमा पत्र में अगर हम देखें तो इसमें क्या किया जाता है, जो जहाजी खर्चे हैं, भाड़ा है, माल पर होने वाले लाभ या हानि है, उन सभी को जोड़कर जो जहाज की वैल्यू है या बीमित वस्तु जहाज ही है यहाँ पर, तो उसकी वैल्यू को क्लियरली समझा जाता है या उसकी क्लियर वैल्यू निकाली जाती है। तो यहाँ पर निश्चित मूल्य वाला बीमा पत्र, सिंपल सी बात है, जब भी निश्चित मूल्य वाला बीमा पत्र बनाया जाएगा उसके अंतर्गत क्या किया जाएगा कि जहाज की ओरिजिनल वैल्यू निकाली जाएगी। लेकिन ओरिजिनल वैल्यू में क्या-क्या ऐड ऑन होगा कि उस जहाजी, जहाज़ का खर्चा क्या है, उस पर लगने वाला भाड़ा क्या है और माल पर होने वाली लाभ या हानि क्या है, सारी चीज़ों को इंक्लूड करके सबको जोड़ा जाएगा। उसके बाद इसकी ओरिजिनल या निश्चित वैल्यू निकाली जाएगी और उस हिसाब से इसका बीमा पत्र या पॉलिसी पेपर तैयार किया जाएगा। जो पांचवा हम देख रहे हैं वो है अनिश्चित मूल्य वाला बीमा पत्र, इसे अनवैल्यूड पॉलिसी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि जहाज़ के जो खर्च हो रहे हैं उसका मूल्य का उल्लेख नहीं होता है, लेकिन अगर इसका हम मूल्य निकालने की कोशिश करें या बीमा कंपनी इसकी कोशिश करे तो वह क्या करती है कि वह ऊपर की सारी चीज़ें जो हमने देखी थी कि जहाज़ में लगने वाला खर्चा क्या है, उसका भाड़ा क्या है, बस उसमें एक चीज़ को नहीं जोड़ा जाएगा, वो है होने वाले लाभ को को सम्मिलित नहीं किया जाएगा, बाकी चीज़ों को जोड़ करके इस अनवैल्यूड पॉलिसी को प्रिपेयर किया जाएगा। फिर आगे बात आती है जुए वाला अथवा पारिकल्पिक बीमा पत्र। अब इस बीमा पत्र के अनुसार बीमा की वस्तु में कोई हित नहीं होता। जैसे कि हम अभी तक जानते आए हैं कि जब तक बीमाधारी का बीमित वस्तु में हित नहीं होगा तब तक वह बीमा योग्य हित न होने के सिद्धांत का पालन करता है। बीमा योग्य हित सिद्धांत जो है उसका पालन नहीं करता है तो इस स्थिति में यह बीमा नहीं पाया जाएगा। और इस तरह का बीमा अगर होता है तो इस सिचुएशन में क्या होता है, बीमा कंपनी क्षतिपूर्ति के लिए बाध्य नहीं होती। अगर वह यह जान जाती है या उसको कहीं से जानकारी मिल जाती है कि उस बीमाधारी का इस होने वाली हानि से कोई भी मेल नहीं है तो उस स्थिति में बीमा कंपनी को किसी भी क्षतिपूर्ति के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। हम आगे बढ़ रहे हैं, कहता है चल बीमा पत्र, इसे फ्लोटिंग पॉलिसी कहते हैं। चल बीमा पत्र के अंतर्गत इसमें एक से अधिक बार भेजे गए माल पर इसे लागू किया जाता है। सिंपल सी चीज़ है, इसमें क्या होता है, व्यापारी जब व्यापार करते हैं तो ऐसा कई बार देखा गया है कि व्यापारी एक ही दिशा में व्यापार करते हैं। अब बार-बार जब उनको उसी दिशा में उन्हीं बंदरगाहों से होकर जाना है तो वो क्या करेंगे, बार-बार उसका इंश्योरेंस पॉलिसी पर खरीदेंगे क्या? नहीं। वो क्या करेंगे, एक बीमा पत्र बनवा लेंगे जिसमें वह यह, जिसे हम कहते हैं चल बीमा पत्र, वह इस प्रकार का बीमा पत्र बनवा लेंगे। और वो क्या करेंगे कि जब भी अपने जहाज को या अपने माल को उन बंदरगाहों के मध्य भेजेंगे तो उसके लिए वह बीमा कंपनी को इन्फॉर्म करेंगे, सूचना देंगे कि हम अपने माल को फिर से उन बंदरगाहों के बीच भेज रहे हैं, तो इसे हम खुला बीमा पत्र भी कहते हैं बच्चों, ठीक है। और इनसे होने वाले दो लाभ भी हैं। पहली बात क्या हो सकती है? पहली बात ये कि जो व्यापारी हैं उनको बार-बार बीमा खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती, साथ ही साथ इनमें जो प्रीमियम का खर्च आता है वो भी कम पड़ जाता है। तो बच्चों ये था चल बीमा पत्र। अब हम अंतिम बीमा पत्र की बात करेंगे जिसे हम ब्लॉक बीमा पत्र कहते हैं। इनके अंतर्गत क्या क्या आता है? सामुद्रिक जोखिमों के अतिरिक्त जो अन्य जोखिम होते हैं उनका भी समावेश होता है, जैसे चोरी, अग्नि, लूट, इन सारी चीज़ों को समावेशित किया जाता है। विशेषतः अगर हम इसे एक उदाहरण के माध्यम से समझें तो अमेरिका में जब रुई का व्यापार होता है तो यहाँ पे क्या होता है, रुई के खेतों से जब रुई को निकाल लिया जाता है उसको वहाँ से लेकर के जिस स्थान तक पहुँचाना है वहाँ के जो है वेयर हाउस तक या वहाँ तक पहुँचाने की जिम्मेदारी में बीमा कराया जाता है। तो इस तरह के बीमा को हम ब्लॉक बीमा पत्र भी कहते हैं। और यहाँ पे एक विशेष स्टेटमेंट यूज़ होता है या वाक्य यूज़ करते हैं उन बीमा पत्रों में, विशेषतः गोदाम से गोदाम तक। मतलब रुई को रुई के खेतों से निकाला, रुई के खेतों से तुरंत निकाल के तुरंत नहीं उसे गोदाम में इकट्ठा किया जाएगा, फिर उस गोदाम से निकाल कर जिस गोदाम तक फाइनली पहुंचाना है उस गोदाम तक पहुंचाने का बीमा कराया जाता है और वह पॉलिसी में मेंशन रहता है। तो बच्चों इस तरीके से आपने क्या किया, विभिन्न सामुद्रिक बीमा पत्रों के प्रकारों को जाना। बच्चों आपने बीमा को जाना, बीमा के प्रकार में अग्नि, जीवन और साथ ही साथ सामुद्रिक बीमा की अवधारणा, उनके होने वाले लाभ, उनकी विशेषताओं, उनके तत्व और उनके सिद्धांतों को जाना।
जीवन बीमा, अग्नि बीमा तथा सामुद्रिक बीमा में अंतर। Difference between life insurance, fire insurance and marine insurance. अंतर का आधार हम पहला लेते हैं बीमा योग्य हित। तो जीवन बीमा में अगर हम देखें तो इसमें बीमा योग्य हित बीमा कराते समय होना आवश्यक है। अग्नि बीमा में देखें तो इसमें बीमा योग्य हित बीमा कराते समय तथा हानि के समय पर होना आवश्यक है। और सामुद्रिक बीमा देखें तो इसमें बीमा योग्य हित केवल हानि के समय होना आवश्यक है। क्षतिपूर्ति का सिद्धांत हम दूसरे अंतर का आधार लेते हैं तो इसमें क्षतिपूर्ति का सिद्धांत लागू नहीं होता, किसमें? जीवन बीमा में। अग्नि बीमा में अगर हम देखें तो इसमें क्षतिपूर्ति का सिद्धांत लागू होता है। सामुद्रिक बीमा में देखें तो इसमें क्षतिपूर्ति का सिद्धांत लागू होता है।
अंतर का तीसरा आधार हम लेते हैं सुरक्षा एवं विनियोग तत्व। तो जीवन बीमा में देखें तो इसमें सुरक्षा तथा विनियोग दोनों तत्व निहित हैं। अग्नि बीमा में देखें तो इसमें केवल सुरक्षा तत्व निहित है। सामुद्रिक बीमा में देखें तो इसमें केवल सुरक्षा तत्व निहित है। चौथे अंतर का आधार हम लेते हैं बीमा पत्र का समर्पण मूल्य। तो जीवन बीमा पत्र का समर्पण मूल्य होता है और अग्नि बीमा कोई समर्पण मूल्य नहीं होता है। और अगर सामुद्रिक बीमा देखें तो इसका भी कोई समर्पण मूल्य नहीं होता है। अवधि यानी ड्यूरेशन की बात करें तो जीवन बीमा जो होता है एक दीर्घकालीन बीमा होता है। अग्नि बीमा का कैसा होता है? इसकी अवधि सामान्यतः एक वर्ष के लिए होती है और सामुद्रिक बीमा जो होती है वो इसकी अवधि भी सामान्यतः एक वर्ष के लिए ही होती है। अब प्रीमियम की बात करते हैं, छठवें अंतर का आधार हम प्रीमियम लेंगे तो जीवन बीमा में देखते हैं इसमें जो प्रीमियम की राशि है बीमादार की आयु तथा अवधि के अनुसार निर्धारित की जाती है। अग्नि बीमा में क्या होता है, इसमें जो प्रीमियम की राशि होती है संभावित हानि की मात्रा के अनुसार निर्धारित की जाती है। और सामुद्रिक बीमा, सामुद्रिक बीमा में इसमें प्रीमियम की राशि संभावित हानि की प्रकृति के अनुसार निर्धारित की जाती है। सातवां अंतर का आधार हम विषय वस्तु लेते हैं तो इसमें देखते हैं कि जीवन बीमा में मनुष्य के जीवन का बीमा होता है। अग्नि बीमा में संपत्ति को आग से होने वाली हानि का बीमा होता है और सामुद्रिक बीमा में इसमें जहाज, उस पर लदा माल तथा भाड़े का बीमा होता है। आठवें अंतर का आधार हम जोखिम की प्रकृति लेते हैं तो जीवन बीमा में अगर हम देखें तो इसमें जोखिम निश्चित है। बीमा की राशि मृत्यु अथवा परिपक्वता जो भी पहले हो पर दी जाती है। अग्नि बीमा में हम देखें तो इसमें जोखिम निश्चित नहीं है, अर्थात आग लग भी सकती है नहीं भी। और सामुद्रिक बीमा में देखें तो इसमें भी जोखिम निश्चित नहीं है। तो इस प्रकार बच्चों हमने जो है जीवन बीमा, अग्नि बीमा और सामुद्रिक बीमा में अंतर को जाना।
आशा है ये अध्याय आपको अच्छे समझ में आया होगा। ये इसका पहला प्रारूप है। इसके बाद के तीन जो हमने अभी तक इस अध्याय में नहीं किए हैं, इसके दूसरे भाग में हम उसकी चर्चा करेंगे।